आज आपके लाए एक इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक। आज हम बात करेंगे मेजर ब्लॉकेजेस के बारे में। तो हमने ऑलरेडी काफ़ी बातें की, क्रिटिकल ब्लॉकेजेस के symptoms के बारे में हमने ऑलरेडी काफ़ी बात की है। आज बात करेंगे minor blockages अगर किसी को हो तो क्या इसको जानना ज़रूरी है, और इसको जानना है तो कैसे जानना है, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है और इनको जानने के लिए क्या क्या टेस्ट अवेलेबल हैं। क्या हर इंसान जिसको माइनर ब्लॉकेज है उसको मेडिसिन स्टार्ट करनी चाहिए, क्या हर इंसान जिसको माइनर ब्लॉकेज है उसको एंजियोग्राफी करना चाहिए, क्या हर इंसान जिसका माइनर ब्लॉकेज है उसको स्टेंटिंग करना चाहिए। इन सब टॉपिक्स पर बात करेंगे। यानी कि माइनर ब्लॉकेज अगर किसी की नली में है तो उसका क्या डेफिनेशन है, उसका क्या इंप्लीकेशन है और उसमें थेरेपेटिक स्ट्रैटेजी कैसे डिसाइड करते हैं, इस बारे में बात करेंगे। ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल होगा, इसलिए रिकमेंड करूँगा कि एंड तक देखें। आज का टॉपिक है minor blockages पर। माइनर ब्लॉकेज का मतलब ये है कि जो नॉन क्रिटिकल ब्लॉकेज है, क्रिटिकल ब्लॉकेज का मतलब ये होता है कि अगर नली में 70 परसेंट से ज़्यादा अगर बाकी किसी भी नली में ब्लॉकेज हो और अगर लेफ्ट मेन यानी मेन नली में अगर 50 परसेंट से ज़्यादा ब्लॉकेज हो तो उसे क्रिटिकल ब्लॉकेज की कैटेगरी में गिना जाता है। क्रिटिकल ब्लॉकेज का ऑब्वियसली इंपॉर्टेंस ये होता है कि क्रिटिकल ब्लॉकेज से heartattack आने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि वो ब्लड के फ्लो को रोकता है। ब्लड के फ्लो को रोकता है, ब्लड का वहाँ पर टर्बुलेंस क्रिएट होता है। टर्बुलेंस क्रिएट होता है तो वहाँ पे मेम्ब्रेन रप्चर होने का चांस बढ़ जाता है, क्योंकि ब्लड उसको बार बार फ्रिक्शन करता रहता है। उसके ऊपर जितना ज़्यादा ब्लॉकेज बढ़ता जाता है उतना फ्रिक्शन बढ़ते जाता है, क्योंकि ब्लॉकेज नॉर्मली क्या है, नली में cholesterol जमा होने की वजह से ब्लॉकेज बनता है। cholesterol धीरे धीरे करके लेयर बाय लेयर बढ़ता जाता है। जब जितना ब्लॉकेज नली में हो जाए उसके हिसाब से उसकी क्रिटिकलिटी बढ़ते जाती है, उसके हिसाब से वहाँ पे प्रॉब्लम्स होने का चांस बढ़ जाता है। अगर किसी को 90 परसेंट ब्लॉकेज है, इसका मतलब फ्लो होने के लिए सिर्फ 10 परसेंट जगह बाकी है, तो ब्लड वहाँ पे ज़्यादा घर्षण करेगा, ज़्यादा घर्षण करेगा तो प्लाक के डैमेज होने का और चांस बढ़ जाएगा, मेम्ब्रेन के रप्चर होने का और चांस बढ़ जाएगा, heartattack आने का चांस बढ़ जाएगा। अब ये मेम्ब्रेन का रप्चर होने का क्या मतलब है कि नली के अंदर cholesterol जो है वो मेम्ब्रेन या एक लेयर के अंदर अंदर डिपॉजिट होना चालू होता है, नली के ऊपर डायरेक्टली आके चिपक नहीं जाता, अंदर की सतह से ब्लड के थ्रू या नलियों के थ्रू आता है और नलियों की जो अंदर वाली सतह है मेम्ब्रेन के नीचे वहाँ पे जाके डिपॉजिट होता है। धीरे धीरे करके वो जैसे जैसे डिपॉजिशन बढ़ते जाता है वो मेम्ब्रेन को धक्का दे दे के नली के अंदर की तरफ पुश करने लगती है। जिस तरह ब्लॉकेजेस अगर जैसे जैसे बढ़ते चले जाते हैं उस हिसाब से नली का फ्लो कॉम्प्रोमाइज़ होने लगता है। जब ज़्यादा ब्लॉकेज क्रिएट हो जाता है तो नली में ब्लड फ्लो इतना फ्रिक्शन क्रिएट हो जाता है कि वो मेम्ब्रेन कभी कभी फ्रिक्शन और स्ट्रेस की वजह से रप्चर हो जाती है, जिसकी वजह से heartattack आता है। अब ये 50 परसेंट से अगर किसी को कम ब्लॉकेज है या क्रिटिकल ब्लॉकेज किसी भी नली में नहीं है, 70 परसेंट से कम ब्लॉकेज है, तो वैसे केसेस में ऑब्वियसली heartattack आने का चांस कम है, क्योंकि ब्लड को जाने के लिए अभी भी जगह अवेलेबल है। मतलब अगर 50 परसेंट ब्लॉकेज है तो यानी 50 परसेंट फिर भी जगह है जहाँ से ब्लड जा सकता है, 70 परसेंट ब्लॉकेज है तो 30 परसेंट जगह है जहाँ से ब्लड जा सकता है। लेकिन आ, ऐसे ब्लॉकेजेस की भी इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि ऐसे ब्लॉकेजेस में भी heartattack आने का चांस होता है। माना कि किसी को अगर 80-90 परसेंट ब्लॉकेज है तो उसमें heartattack आने का चांस कई गुना ज़्यादा रहेगा, लेकिन अगर किसी को 50 परसेंट से कम ब्लॉकेज भी है तो वो भी मैं प्लाक कई बार सॉफ्ट होते हैं और कभी कभी उनमें भी प्लाक रप्चर हो सकता है। और जब रप्चर होता है मेम्ब्रेन तो उसके बाद वहाँ पे साइटोकाइंस और हार्मोन्स इतने ज़्यादा आ जाते हैं कि वो सारे प्लेटलेट्स को वहाँ पे चिपका देते हैं, जिसकी वजह से मेजर या मैसिव heartattack आ जाता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर किसी व्यक्ति को 50-60% से भी कम ब्लॉकेज है तो भी वो heartattack के रिस्क से बिल्कुल फ्री है, ऐसा नहीं है, उसको भी heartattack आ सकता है। हाँ, लेकिन 90% जिसको है उसके कंपैरिजन में वो जगह पे जितना heartattack आ सकता है उससे रिस्क कम रहेगा। पर ये 50% वाले ब्लॉकेजेस का चक्कर क्या रहता है कि ये बहुत सारे रहते हैं, कहीं 20, कहीं 10, कहीं 30, कहीं 40, ये सब जगह सब नलियों में रहते हैं, बहुत सारे पेशेंट्स में रहते हैं। हर एक आदमी को होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। कई लोग हमसे पूछते हैं कि साहब इतना परसेंट तो सबको ही रहता है ना, तो ये एक उम्र के बाद तो सबको ही 50% हो जाता होगा, तो वैसा कोई ज़रूरी नहीं है। वो आपकी नली की तासीर पर डिपेंड करता है, आपके परहेज पर, आपकी लाइफस्टाइल पर, बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा आप अच्छा परहेज करोगे, जितना ज़्यादा आप मेडिसिन लेते रहोगे, जितना ज़्यादा आप ध्यान रखोगे चीज़ों का, उतना ब्लॉकेजेस होने का चांस कम रहेगा। जितना आप लापरवाही करोगे और जितना ज़्यादा आपकी ख़राब लाइफस्टाइल रहेगी, उतना नली की तासीर ख़राब होगी, उतना ब्लॉकेजेस का चांस बढ़ेगा। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा ब्लॉकेजेस होने के बाद वो क्रिटिकल ब्लॉकेज की कैटेगरी में आ जाता है, फिर उसमें heartattack आने का चांस बढ़ जाता है, तो वहाँ पे स्टेंटिंग करना पड़ता है। फिफ्टी परसेंट से कम वाले ब्लॉकेजेस में स्टेंटिंग करने का रोल इसलिए नहीं है क्योंकि ये बहुत सारे होते हैं, हर जगह आप दस बीस परसेंट ब्लॉकेज है तो सब जगह तो आप स्टेंट नहीं कर सकते। और स्टेंट का पर्पस क्या है? स्टेंट का पर्पस क्या है कि कचरा ज़्यादा है तो जगह क्रिएट करने के लिए आप उसको कचरे को साइड में क्रश कर रहे हो कि जो 90 परसेंट लूमेन को ऑक्यूपाई कर रहा है कचरा, उसको आपने क्रश करके एक साइड पे कर दिया। अब जब कचरा ही 20-30 परसेंट है तो आप क्या चीज़ क्रश करोगे? तो कचरा अगर 20-30 परसेंट तो उसको स्टेंट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे 70 परसेंट जगह है जहाँ से ब्लड जा सकता है। तो वो फ्रिक्शन वाला जो रोल है ब्लड का वो इसमें वैसे भी प्ले नहीं करेगा, क्योंकि फ्रिक्शन तो तभी होगा जब ब्लॉकेज सेवेंटी एट्टी परसेंट से ज़्यादा होगा। तो 50-60 वाले ब्लॉकेजेस में हालांकि heartattack आने का चांस बहुत ज़्यादा है उनमें भी, लेकिन उसमें स्टेंट डालने का कोई इंडिकेशन नहीं, क्योंकि स्टेंट का पर्पज़ वो सर्व नहीं करते हैं। उनमें अटैक आने का चांस इसलिए ज़्यादा है क्योंकि उनके नंबर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। क्रिटिकल ब्लॉकेज तो एक दो तीन होते हैं पूरी नली में, या दस होते हैं कि किसी को नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट का ब्लॉक है, लेकिन टेन ट्वेंटी वाले तो नली में पचासों जगह हो सकते हैं। तो पचास में से कोई एक भी रप्चर किया तो heartattack आ सकता है, क्योंकि भले ब्लॉकेज नली में ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही हो, लेकिन बाकी जगह प्लेटलेट आके ऑक्यूपाई कर लेते हैं, तो नली वैसे केस में भी हंड्रेड परसेंट बंद हो सकती है। तो ऐसा नहीं है कि ट्वेंटी थर्टी परसेंट वाली पेशेंट्स में heartattack नहीं आ सकता। पर अब प्रॉब्लम ये है कि इनको डिटेक्ट कैसे करें, क्योंकि ये ब्लॉकेज जो है सिर्फ एंजियोग्राफी पे ही पिकअप हो सकते हैं, ये किसी भी टी एम टी पे या स्ट्रेस टेस्ट पे पिकअप नहीं हो सकते। क्योंकि स्ट्रेस टेस्ट का कॉन्सेप्ट क्या होता है कि हम चलाते हैं, पेशेंट को स्ट्रेस कराते हैं, स्ट्रेस में जब नली का ब्लड फ्लो कॉम्प्रोमाइज़ होता है और ई सी जी में चेंजेस आने लगते हैं तो हम उसको पिकअप करते हैं, या एम आर आई या इको पे चेंजेस आने लगते हैं तो हम उसे पिकअप करते हैं। पर अगर किसी को ट्वेंटी थर्टी या फोर्टी परसेंट ब्लॉकेज ही है तो आप कितना भी चला लो ब्लड फ्लो उतना कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, क्योंकि बाकी पचास परसेंट में तो डेफिनेटली जगह है कि ब्लड जा सकता है, तो वहाँ पे पेशेंट को टी एम टी में चेंजेस पिकअप नहीं होंगे।
टीएमटी सिर्फ 70 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट वाले ब्लॉकेजेस में ही चेंजेस को पिकअप कर सकता है, वो भी उसके प्रेडिक्टिव वैल्यू खाली 70 टू 80 परसेंट होती है, 100 परसेंट फिर भी नहीं होती है। लेकिन ये 20 30 40 परसेंट वाले ब्लॉकेजेस को आपको पिकअप करने के लिए एंजियो करना पड़ता है, पर हर केस में आप एंजियो नहीं कर सकते क्योंकि एंजियो इन्वेजिव टेस्ट है। आप जितने बार करते हो हार्ट की नली का डैमेज होने का भी चांस रहता है, कॉन्ट्रास्ट रिलेटेड हार्ट का डैमेज होने का चांस भी रहता है, किडनी का डैमेज होने का चांस भी रहता है। तो ऐसा नहीं है कि हर तीन महीने में आपने एक बार एंजियो करके देख लिया कि टेन है कि ट्वेंटी है कि थर्टी है, चलो फिर से चेक करते हैं, चलो फिर से चेक करते हैं, ऐसा टेस्ट एंजियो नहीं है। एंजियो को आपको स्पेसिफिक इंडिकेशन के लिए, क्रिटिकल ब्लॉकेजेस के लिए एंजियो ज़्यादातर किया जाता है। देखने के लिए आप कर सकते हो कि मान लिया कोई व्यक्ति अपना सीटी एंजियो पाँच साल में एक बार करा रहा है या पाँच सात साल में जिनको रिस्क फैक्टर्स है एक बार देख लिया कि कितना ब्लॉकेजेस है, वैसा आप कर सकते हो। लेकिन हर बार हर छः महीने में या हर साल दो साल में आप रिपीट एंजियो करके नहीं देख सकते कि मेरा टेन ट्वेंटी है कि नहीं। तो ये नॉन क्रिटिकल ब्लॉकेजेस हालांकि पिकअप सिर्फ एंजियो पे ही होते हैं, लेकिन इनको पिकअप करने के लिए आप एंजियो देखने का ज़्यादा मतलब नहीं है। जब किसी पेशेंट को रिस्क फैक्टर्स होते हैं या अगर बाइक कोई और कारण से या टीएमटी पॉजिटिव है या कोई और कारण से आपने एंजियो किया, उनको अगर क्रिटिकल ब्लॉकेज नहीं है, नॉन क्रिटिकल ब्लॉकेजेस हैं, तो वहाँ पे आप मेडिसिन चालू कर देते हो एज ए प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म कि खून पतला करने का दवा सिंगल एंटीप्लेटलेट प्लस cholesterol कम करने की दवा स्टैटिन। स्टैटिन का मेन पर्पज़ ये है कि वो cholesterol तो कम करता ही करता है, मेम्ब्रेन को भी स्टेबलाइज करता है, तो मेम्ब्रेन फटने का चांस जो है कंपेरेटिवली थोड़ा कम रहता है। एंडोथेलियल डिसफंक्शन और ये साइटोकाइंस के बनने का जो प्रोसेस है वो सबको भी थोड़ा कम करता है। तो इसलिए स्टैटिन्स जो है सिर्फ cholesterol रिडक्शन के लिए भी नहीं दिया जाता, वो मेम्ब्रेन स्टेबलाइजेशन के लिए भी दिया जाता है। तो वैसे केसेस में आपको अगर मिल रहा है कि थर्टी फोर्टी परसेंट का ब्लॉकेज है तो आप लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन चालू कर दीजिए, दवा लेना चालू कर दीजिए, cholesterol वाली दवा चालू कर दीजिए, लेकिन वहाँ पे स्टेंटिंग का कोई रोल नहीं है। रूटीन एंजियोग्राफी का भी कोई रोल नहीं है कि आपने हर पेशेंट में रूटीन एंजियोग्राफी की कि चलो देखते हैं कि ट्वेंटी है कितनी, थर्टी है कि नहीं, उसका भी कोई रोल नहीं है, क्योंकि उसको आ, करने से सिर्फ दवा देना या नहीं देना उसका ही डिसीजन में थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा, पर अदरवाइज़ वो क्योंकि इन्वेजिव टेस्ट है, क्योंकि उसमें अपने आप में भी रिस्क है, तो इसलिए रूटीनली इनको करने का मतलब नहीं है। दवा देने से भी वो रिस्क जो heartattack का उस ब्लॉकेजेस में है वो पूरी तरह से ज़ीरो नहीं होता, क्योंकि दवा मेम्ब्रेन के रप्चर होने के चांस और cholesterol के बढ़ने के चांसेस को कुछ हद तक कम कर पाती है। इसीलिए भी रूटीन एंजियो नहीं करते हैं, क्योंकि रूटीन एंजियो करके मान लीजिए आपने फोर्टी परसेंट पकड़ भी लिया और आपने उसको खून पतला करने की दवा चालू कर भी दी, पर ज़्यादातर आप दोनों खून पतला करने की दवा यानी एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल में से एक ही दे पाएंगे, दोनों देंगे तो ब्लीडिंग रिस्क बढ़ जाएगा। तो दोनों में से आपने एक दवा दी तो उतना फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो heartattack आने का चांस को टेन फिफ्टीन परसेंट ही कम कर पाएगी। अब बार बार एंजियोग्राफी करने में भी अपने आप में रिस्क है, तो आप बार बार जो आप एंजियोग्राफी करने में जो रिस्क है उसको आप झेल रहे हो, तो वीज़ा भी आपको जो बेनिफिट मिल रहा है उसको जान के वो बहुत ज़्यादा नहीं है। यानी अगर दवा चालू किया और दवा से भी हंड्रेड परसेंट कुछ कंट्रोल नहीं हो रहा, तो आपको दवा चालू करने का डिसीजन लेने के लिए सिर्फ एंजियो करने का ज़्यादा मतलब नहीं है।
इसीलिए सिर्फ ये 20-40% वाले ब्लॉकेजेस को जानने के लिए एंजियो रूटीनली नहीं करते। कोई और कारण से एंजियो किया और ये मिल गए तो आप ज़रूर दवा चालू कर दीजिए, पर दवा उसको 100% तक नहीं रोक पाएगी और 100% उसमें heartattack कभी आएगा या नहीं वो प्रेडिक्ट कर पाना बहुत मुश्किल है। आएगा भी तो कौन से प्लाक में आएगा और कितने साल में आएगा वो भी प्रेडिक्ट कर पाना बहुत मुश्किल है। तो इसीलिए आपको ऐसे केसेस में सिर्फ दवा पर मेंटेन करना पड़ता है। अ, अगर कोई और टेस्ट आपने किया, एंजियो करके देखा तो उसमें आपको मिला ब्लॉकेज तो आप उसको ट्रीट कर सकते हो। सिर्फ देखने के लिए आपको एंजियो करने का ज़्यादा रोल नहीं है। टीएमटी और इस तरह के स्ट्रेस टेस्ट में ये पकड़ में नहीं आते हैं, क्योंकि टीएमटी सिर्फ क्रिटिकल ब्लॉकेजेस को ही डिटेक्ट करता है, minor blockages को पिकअप नहीं करता। तो इसलिए minor blockages की इंपॉर्टेंस तो बहुत है, लेकिन इनको पिकअप करना ईजी नहीं है। एंजियो ही एकमात्र टेस्ट है, तो उसको अगर सिलेक्टेड इंडिकेशन होता है या पेशेंट बहुत हाई रिस्क होता है तो करते हैं, पर अदरवाइज नहीं करते। जहां अगर बहुत ज़्यादा डाउट लगता है तो एम्पेरिकली पेशेंट को दवा चालू कर दी जाती है कि रिस्क दवा से जो कम होना होगा वो हो जाएगा। अगर एंजियो हुआ तो उसमें आप, अ, ज़्यादा इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हो। आ, हर बार अगर किसी को 50-60% का ब्लॉकेज है तो बार बार उसको बढ़ रहा है कि नहीं देखने के लिए भी बार बार एंजियो नहीं कर सकते। बहुत ज़्यादा हुआ तो आप सीटी एंजियो कर सकते हो क्योंकि वो कंपेरेटिवली लेस इन्वेजिव है, लेकिन रेगुलर एंजियो करने का इसमें कोई प्रोटोकॉल नहीं है कि अगर किसी को 50% है तो हर छः महीने में या हर दो साल में, तीन साल में हम बार बार एंजियो करके देख रहे हैं कि भाई बढ़ा कि नहीं, बढ़ा कि नहीं, बढ़ा कि नहीं, तो वैसा करने में भी रिस्क कई गुना ज़्यादा हो जाएगा और, अ, बार बार कैथेटर वहाँ पे बिठाने में रिस्क बढ़ जाएगा। अगर आपको देखना है कि बढ़ा है या नहीं तो आप सीटी एंजियो फिर भी करके देख सकते हो, पर सीटी एंजियो की अपनी लिमिटेशंस हैं, कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा जाता है, किडनी डैमेज होने का ज़्यादा रिस्क रहता है, ब्लॉकेज के मिस होने का या गलत रिपोर्ट आने का भी ज़्यादा चांस रहता है, तो वो अपने आप में एक अलग प्रॉब्लम है कि इसलिए ये minor blockages इंपॉर्टेंट तो ज़रूर है लेकिन डिटेक्ट करना थोड़ा मुश्किल है। तो इसलिए इनको अगर एंजियो में पिकअप हो जाए तो ठीक, अदरवाइज इनके लिए इतनी माथापच्ची नहीं की जाती, ज़्यादातर केस में उनके लिए दवा पहले से ही चालू कर देते हैं। तो आज के टॉपिक में हमने minor blockages के बारे में बात की, मेजर ब्लॉकेजेस के कंपैरिजन में इनका क्या इंपॉर्टेंस है उस बारे में बात की, और इनको ट्रीट करने के लिए कब दवा स्टार्ट करते हैं, एंजियोग्राफी का क्या रोल है इसमें, इस बारे में बात की। यदि आपकी फिर भी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है तो नीचे कमेंट बॉक्स में उनके बारे में बताइए। अगर आपकी कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो उनके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उन्हें भी सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप इस टॉपिक को अपने एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए recently Dr Navin Agrawal CARDIO CARE English करके हमने चैनल स्टार्ट किया है, आप उस कंटेंट को इंग्लिश में भी देख सकते हैं। Thank you.